यह पहली बार नहीं है जब भारतीय और चीनी सैनिकों ने सीमा पर विस्फोटों का आदान प्रदान किया है। अगस्त 2017 में भारतीय और चीनी सैनिकों ने एक दूसरे पर पत्थर फेंके और दोनों देशों के बीच वास्तविक सीमा के करीब लद्दाख में पेंगोंग झील के पास वार का आदान प्रदान किया। भारतीय अधिकारियों ने न की शर्त बताया कि शनिवार को उत्तरी सिक्किम में भारत चीन सीमा के साथ कई भारतीय और चीनी सैनिक तनावपूर्ण स्थिति में थे। पाँच हजार से अधिक मीटर की ऊंचाई से गुजरने वाले नकुला सेक्टर मुक्थांग से आगे के पास दोनों पक्षों के सैनिकों के बीच आक्रामक टकराव हुआ, ऊपर पहले अधिकारी ने कहा। बॉर्डर स्टैंड ऑफ में कई सैनिक घायल हो गए क्योंकि उन्होंने विस्फोट कर दिया। चार भारतीय सैनिकों और सात चीनी सैनिकों ने टकराव के दौरान चोटों का सामना किया, जिसमें लगभग 150 सैनिक शामिल थे, दूसरे अधिकारी ने ऊपर उद्धृत किया। उन्होंने कहा कि स्थानीय स्तर का समाधान किया गया। दो अधिकारियों ने हिंदुस्तान टाइम्स से बात की, सेना मुख्यालय ने फेस ऑफ के ज्ञान से इनकार किया। एक पूर्व शीर्ष कमांडर ने कहा कि नाकुला क्षेत्र पारंपरिक रूप से आमने सामने का खतरा नहीं था। यह पहली बार नहीं है जब भारतीय और चीनी सैनिकों ने सीमा पर विस्फोटों का आदान प्रदान किया है। अगस्त 2017 में भारतीय और चीनी सैनिकों ने एक दूसरे पर पत्थर फेंके और दोनों देशों के बीच वास्तविक सीमा के करीब लद्दाख में पेंगोंग झील के पास वार का आदान प्रदान किया। वास्तविक नियंत्रण रेखा एलएसी के पास झड़प ने द्विपक्षीय तनाव को बढ़ा दिया, क्योंकि यह उस समय हुआ जब दोनों पड़ोसी सिक्किम के करीब विवादित डोकलाम पठार में एक लंबे स्टैंड ऑफ में बंद थे। सिक्किम सीमा के साथ भारत और चीन के बीच तिहत्तर दिवसीय डोकलाम स्टैंड अप नया सामान्य होने की संभावना थी। Centre for Joint Warfare Studies C E N J O W S ने 2017 में कहा, सैन्य क्षमताओं के निर्माण के लिए एक मजबूत मामला। दोनों सेनाओं द्वारा सैनिकों की वापसी के साथ गतिरोध समाप्त हो गया।